Hey guys welcome to my youtube channel technical guide today I am gonna show you how you can fix your pink screen problem in your computer or in your PC so first of all मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी तो प्लीज प्लीज सब्क्राइब कर दीजेगा नीचे जो रेट कलर का सब्सक्राइब बटन लिख्या है वह सब्सक्राइब कर दीजेगा उसके बगल में ही जो बिल जैसे घंटी ऐसा है उसको प्लीज प्लीज कर दीजेगा फॉर्दर अपडेट के लिए जब मैं वीडियो बता रहा हो कि आप लोगों अपना पिंक स्क्रीन प्राफ्लेम जो कोई भी हो आप वह कैसे सॉल्फ कर सकते हैं जैसे मैंने नया कंप्यूटर खड़ीडा जैसे मैं देख रहा हो कि मेरा जो पिंक स्क्रीन है जैसे में अपना सब कुछ सेट अप कर ले उसके बाद जैसे ही चालू किया तो मैंने देखा मेरा स्क्रीन जो है वह पिंक हो चुका है लेकिन मुझे लग रहा था कि मॉनिटर में थोड़ा गलती है तो मॉनिटर को लेके जाता हूँ कही मतलब किसी कंप्यूटर में के पास ज जान होगा तो मुझे ऐसे मैं अनलाइस करके देखा मुझे आस से रियालाइज्ट कि वीजिए पॉर्ट में मुझे कुछ गल्ती हो सकता है तो मेरे स्क्रीन चलने लगा तो मतलब आप लोग ऐसे कर सकते हैं कैसे कर सकते कि बादा दीकी कि देखे हैं मैं आप लोग को बता अगर आपका ऐसे pink screen, green screen problem हो गया है तो VGA port जनुर बदल के देखिए और एक तरीका है first step वो तो गया और एक तरीका है अगर आप कोई भी problem दिखाई दे रहा है तो आप पहले सबसे पहले आपको कुछ करना क्या है आपको CPU खोलना है CPU कोल के जो cabinet है इसको खोल के आपको क्ये कर रहे है रैम को निकालना है रैम को निकालने के बाद आपको पूरा अच्छा मतलब पिंक स्क्रीन प्रॉब्लम सौल्व हो जाएगा मैं अपना परसनल एक्स्पीरेंस से बता रहा हूँ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है कि पिंक स्क्रीन प्रॉब्लम तो आप दूसरे जनके कंप्यूटर में जाके देख लीजिए कि आपका यही था मेरा वह वीजिए पोर्ट जो खराब था इसमें देखिए आपको 15 पिन दिखाई दे रहे गा इसको अपसे ठीक से सेटप करना है अगर यह सेटप नहीं होगा तो आपका कुछ नहीं होगा मतलब आपका वीजिए पोर्ट यह आप इसको नाम भी दे सकते हैं जैसे आप देख चुके मैं आपको VGA पोर्ट या HDMI या DVI जो कुछ भी हो आपको मैं बता दिया हूँ कि यही आपका प्राब्लेम कर रहा है पिंक स्क्रीन प्राब्लेम या ग्रीन स्क्रीन प्राब्लेम जो कोई भी फिक्स करना हो तो आप यह वीजिए पोर्ट बदाल कर देख ल प्राब्लेम के लिए जो भी होगा मुझे कॉमेंट बॉक्स में बता दीजिए का मैं आप लोगों को ऐसे हिल्प करते रहूंगा थैंक यू